Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नंबर 19 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है विज्ञान विषय से। और आज इसमें हम पादपों में पोषण के बारे में समझेंगे, यानी पादपों में पोषण का मतलब पौधों में पोषण की कौन-कौन सी विधियां हैं या किस-किस प्रकार से पोषण की विधियां होती हैं, उनके क्या प्रकार हैं, उनके बारे में आज हम समझने वाले हैं। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। जैसे पोषण का सबसे पहला जो प्रकार है वो है स्वपोषण। स्वपोषण नाम से भी समझ में आता है, यानी खुद से जब हम पोषण करते हैं, तो यानी पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं स्वपोषण कहलाती है, यानी अपना भोजन वो खुद बनाते हैं और खुद खाते हैं, तो इस विधि को हम स्वपोषण कहते हैं। जैसे कि अगर आप देखेंगे पेड़ और पौधे, जितने भी पेड़ और पौधे हैं उनमें ज़्यादातर स्वपोषण की विधि ही अपनाते हैं और अपना भोजन खुद बनाते हैं और वो फिर उसको ग्रहण करते हैं। फिर इसके बाद है विषम पोषण। पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन अन्य पादप या जंतु से प्राप्त करते हैं विषम पोषण कहलाती है। यानी पोषण की वह विधि जिसमें जो जीव होगा वो अपना भोजन या तो पौधों से प्राप्त करेगा या जंतुओं से प्राप्त करेगा। जैसे जितने भी आपने देखा होगा पशु हैं, पक्षी हैं और इवन इंसान भी है, वो भी विषम पोषण में ही आता है क्योंकि वो अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहता है, है ना। या तो पेड़ पौधों से प्राप्त करता है या जीवों से प्राप्त करता है। जैसे कि आप इसमें इस चित्र में देख रहे हैं कि ये दूसरे जीव को खा रहा है और पोषण प्राप्त कर रहा है, तो इसको क्या कहेंगे? विषम पोषण। स्वपोषण जिसमें वो खुद अपना भोजन तैयार करते हैं और खाते हैं, और विषम पोषण जिसमें वो दूसरे जंतुओं या पौधों से प्राप्त करते हैं भोजन को। फिर तीसरा है परजीवी। परजीवी क्या होता है? यानी एक जीव जिसमें पादप या जंतु दोनों हो सकते हैं, यानी पेड़ पौधे या फिर जीव जंतु दोनों हो सकते हैं। एक जीव जो अन्य जीव के शरीर के अंदर या उसके शरीर पर रहता है तथा अपना पोषण प्राप्त करता है, परजीवी कहलाता है। देखो इसमें क्या बताया कि कोई भी जीव, या तो वो पौधा हो सकता है या जानवर हो सकता है, वो अन्य जीव के शरीर के अंदर रहता हो या उसके शरीर के ऊपर रहता हो और अपना पोषण उसी से ही प्राप्त करता हो, तो उसे हम परजीवी कहते हैं। जैसे आपको बताऊं, आपने अक्सर देखा होगा पौधों पर एक पीली पीली सी बेल लगी हुई होती है, इसको हम अमर बेल कहते हैं। क्या कहते हैं? अमर बेल। और ये भी कहते हैं कि जिस पौधे पर ये अमर अमर बेल आ जाती है तो वो पौधा जल्दी से फिर सूखना शुरू हो जाता है, यानी उसका जो भी पोषण है वो सारा का सारा ये अमर बेल नाम का पौधा ले लेता है और ये उस पेड़ से लिपटा रहता है, यानी उस पेड़ के ऊपर रहता है।
आपने ये ज़रूर देखा होगा और नहीं देखा तो आप इसको ज़रूर कभी ना कभी ध्यान कीजिएगा, कहीं ना कहीं आपको ये नज़र आएगी। ठीक है, इस, इसका एक उदाहरण क्या हुआ? अमरबेल। फिर इसके बाद है परपोषी। पादप या जंतु जिससे एक परजीवी अपना भोजन प्राप्त करता है, परपोषी कहलाता है। यानी वो पेड़, पौधा या जंतु जिससे एक परजीवी अपना भोजन प्राप्त करता है। यानी जो परजीवी तो अभी ऊपर हमने समझ लिया कि वो किसके शरीर में रहता है या उसके ऊपर रहता है, वो तो परजीवी, लेकिन वो जिससे प्राप्त कर रहा है उसको हम परपोषी कहते हैं। ठीक है, फिर मृतजीवी पोषण। पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन मृत एवं सड़े गले पदार्थों से प्राप्त करता है, मृत जीवी पोषण कहलाती है। यानी पोषण की वो विधि, उसमें जीव क्या करेगा, उसको कहीं से कुछ पोषण नहीं मिल रहा, लेकिन जो सड़े गले पदार्थ हैं, जो मृत पदार्थ हैं, उनसे वो अपना पोषण प्राप्त करता है। इसको हम मृत जीवी पोषण कहते हैं। जैसे कि आपने बारिश के दिनों में मशरूम देखा है ना, मशरूम जो है वो अपने आप उग जाता है और उसको पोषण कहाँ से प्राप्त होता है? इसी चीज़ों से प्राप्त होता है, सड़े गले पदार्थों से, इसलिए तो वो अपने आप उग जाता है। फिर इसके बाद है कीट भक्षी पादप, यानी कि कीड़ों को खाने वाले पेड़ पौधे। कीटों यानी कीड़ों को खाने वाले पादप यानी पौधे कीट भक्षी पादप कहलाते हैं, जिसमें एक आप देखेंगे एक पिक्चर प्लांट होता है। पिक्चर प्लांट का मतलब वो मटके जैसा उसकी शेप होती है, ये जैसे ही कोई कीड़ा मकोड़ा आता है उसको अपने अंदर लेता है और उसको खा जाता है। तो इस तरीके के पौधे क्या होते हैं? कीट भक्षी, जिन जो कीट को खाकर यानी कीड़े मकोड़ों को खाकर अपना पोषण करते हैं। फिर इसके बाद है स्मरण के लिए यानी याद रखने के लिए सजीवों द्वारा भोजन ग्रहण एवं उसके उपयोग की विधि को पोषण कहते हैं। यानी जितने भी सजीव हैं जो भोजन ग्रहण करते हैं और उसका उपयोग करते हैं, उस विधि को हम पोषण कहते हैं। इसलिए पोषण की अनेक विधियाँ होती हैं जो ऊपर हमने समझी भी कि पोषण की कौन-कौन सी विधियाँ होती हैं। तो चलिए अब हम चल रहे हैं अपने आसान से प्रश्नोत्तर पर। तो पहला प्रश्न है कि खालिस्तान तथा खालिस्तान इसमें स्वपोषण करते हैं, इसमें क्या भरोगे? तो हम इसमें ही कर सकते हैं पेड़ तथा पौधे। ठीक है, पेड़ पौधे ही स्वपोषण करते हैं यानी खुद भोजन बनाते हैं। फिर इसके बाद है मशरूम यानी कि कवक, पोषण का एक उदाहरण है। कौन से पोषण का उदाहरण है अभी मैंने आपको समझाया था, तो यह आ जाएगा मृतजीवी। किसका उदाहरण है? मृतजीवी पोषण का उदाहरण है। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर तीन, विषमपोषी जीव के दो उदाहरण लिखिए। विषमपोषी जीव के दो उदाहरण, तो जितने भी पशु पक्षी हैं आप यहाँ पर लिख सकते हैं पशु और पक्षी, ये सारे क्या हैं? विषमपोषी हैं। तो इसमें आप आगे लिखना चाहो शेर लिख दो, ठीक है, और चिड़िया लिख दो या चील लिख दो, कुछ भी लिख दो, ये सारे के सारे क्या हैं? विषमपोषी हैं।
फिर इसके बाद है, निम्नलिखित में से सही कथन चुने। कीट भक्षी पादप अपना भोज, अपना पोषण केवल कीटों से करते हैं। बिल्कुल, जो कीड़े मकोड़े खाने वाले पौधे होते हैं वो अपना पोषण केवल कीटों को खाने से करते हैं, तो इसको आप आ, कर दें सही। तो देखो ये तो है सही बिल्कुल, जो कीट भक्षी पादप है वो अपना पोषण केवल कीटों से। फिर इसके बाद है अमरबेल परजीवी का एक उदाहरण है, बिल्कुल सही, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों ही कथन सही हैं। देखिए कीट भक्षी पादप अपना पोषण केवल कीटों से करते हैं और ये जो अमरबेल है वो परजीवी का है, बिल्कुल सही। तो ये दोनों के दोनों ही सही कथन है। तो अब आपको बता दूं कि टेलीग्राम ऐप पर भी हमने अपना चैनल loveneeshsirkiclass बनाया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से आप हमारे चैनल के साथ जुड़िए और सारे वीडियोस के लिंक्स एक साथ पाइए। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर नए हैं ना तो सब्सक्राइब भी कीजिए। लेकिन ध्यान रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण अवश्य करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।